कक्षा नाइन्थ के स्टूडेंट्स, जय हिंद। स्टूडेंट्स, आज हम आपके CIVICS NCERT पाठ्यपुस्तक, CIVICS NCERT पाठ्यपुस्तक के चैप्टर पाँच के दूसरे वीडियो से आपका परिचय करा रहे हैं। ठीक है स्टूडेंट्स? स्टूडेंट्स, पहले वीडियो में मैंने आप सबको गुआंतानामो जेल में बंद एक कैदी पिता की रिहाई के लिए उन्हीं के नौ वर्षीय पुत्र द्वारा अपने देश के प्रधानमंत्री को लिखे पत्र का जिक्र किया था और उसे मैंने आपको विस्तार से बताने की कोशिश की थी। काफी मर्मस्पर्शी पत्र था वह। आज के इस दूसरे वीडियो में हम मूलतः उसी विषय को थोड़ा और आगे बढ़ाएँगे। तो स्टूडेंट्स, अब आप स्क्रीन पे फोकस कीजिए। देखिए, गुआंतानामो बे जेल, क्यूबा। आज हम स्टूडेंट्स को एक ऐसी जेल के बारे में बताने जा रहे हैं जो दुनिया में सबसे कुख्यात और सबसे महँगी है, सबसे महँगी है। ठीक है, यह जेल क्यूबा में स्थित है और इसका नाम गुआंतानामो बे जेल है। ठीक है, तो स्टूडेंट्स, इसको हम गुआंतानामो बे जेल कहें या डिटेंशन कैंप भी हम कह सकते हैं। स्टूडेंट्स, इस जेल का ये नाम इसलिए पड़ा क्योंकि यह गुआंतानामो खाड़ी के तट पर स्थित है। मतलब जहां पे ये जेल है उस जगह को गुआंतानामो की खाड़ी कहा जाता है, है ना। जैसे कि भारत में बंगाल की खाड़ी है, है ना, उसी तरह से गुआंतानामो की खाड़ी जहां पे है उसी स्थान पर ये जेल बना हुआ है क्यूबा में, इसलिए इसको हम लोग गुआंतानामो बे जेल कहते हैं। इस जेल में अमेरिकी आतंकवादी हमला 9/11 के कैदियों को रखा जाता है। कुछ अभी भी बंद है। तो स्टूडेंट्स, यदि आपको याद है पहले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि सितंबर 2001 में अमेरिका पर आतंकवादी हमला हुआ था। आतंकवादी हमला कैसे हुआ था? उस आतंकवादी हमले में तीन हवाई जहाजों को हाईजैक कर लिया गया था। उसमें से एक हवाई जहाज जो है अमेरिका के न्यूयॉर्क शहर में स्थित वर्ल्ड ट्रेड सेंटर को जाकर ठोकर मारता है और वह जो एक विशाल धरा मतलब भवन जो है वो धराशायी हो जाता है। एक बहुत बड़ा भवन जो कि सौ तल्ले से भी अधिक था, अधिक ऊंचा था, वो धराशायी हो जाता है। उसमें हजारों लोगों की मौत होती है।
और दूसरा जहाज़ जो है, अमेरिका के जो रक्षा विभाग का जो कार्यालय है, डिफेंस मिनिस्ट्री का जो कार्यालय है पेंटागन में, तो वो पेंटागन जो है वहाँ पे जाता है, वो वहाँ गिरता है और उसको कुछ थोड़ी क्षति पहुंचाता है। और तीसरा जहाज़ जो है जिसको हाईजैक किया गया था, वो पेंसिल्वेनिया एक स्थान है, एक राज्य है अमेरिका का, तो पेंसिल्वेनिया के खेतों में जाकर गिर जाता है। और इस प्रकार से उन तीनों जहाज़ों में जो भी यात्री होते हैं वे सारे के सारे भी मारे जाते हैं। तो अमेरिका के इतिहास में एक बहुत बड़ी घटना है स्टूडेंट्स, और एक प्रकार से यह बहुत बड़ा आतंकवादी हमला है। और अमेरिका जैसे ताकतवर देश पर इस प्रकार का हमला होना एक बहुत ही अचरज की बात है, बहुत ही आश्चर्य की बात है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो अमेरिका जैसा शक्तिशाली देश भी जब कोई आतंकवादी हमला हो, हो गया तो फिर उसके पास, उसके पास भी कोई उपाय नहीं था कि वो क्या करता है ना। लेकिन उसकी जो प्रायोरिटी थी, उसकी जो प्राथमिकता थी कि जितने भी आतंकवादी हैं वो चाहे किसी भी देश में छिपे हुए हों तो उनको पकड़ना है ना। तो इस उनको पकड़ने के क्रम में स्टूडेंट्स हो सकता है कि कुछ बेगुनाह लोग भी पकड़े गए हों, है ना। तो मूलतः यही हम यहाँ पे चर्चा कर रहे हैं कि हो सकता है कि कुछ बेगुनाह लोग भी पकड़े गए हों, है ना। तो चलिए आगे देखते हैं। इस जेल में अमेरिकी आतंकवादी हमला 9/11 के कैदियों को रखा जाता है, कुछ अभी भी बंद है। इस जेल में प्रति कैदी खर्च करोड़ों रुपए है। वो तो होगा ही क्योंकि उसके देखभाल पर बहुत ज्यादा सैनिक लगे हुए हैं, है ना। और एक तरह से वो मतलब काफी सुरक्षित स्थान भी है, तो सुरक्षा का जब ख्याल रखा जाएगा तो खर्च तो पड़ेगा ही, है ना। तो स्टूडेंट्स मैं आपको बता दूँ कि गुआंतानामो बे जेल की जो स्थापना हुई वो जनवरी 2002 में हुई। तो सितंबर 2001 में तो अमेरिका पर आतंकवादी हमला हुआ और उसके कुछ महीनों के बाद जनवरी 2002 में ये जेल बनकर तैयार हो गया। ठीक है स्टूडेंट्स, अब आगे देखिए स्टूडेंट्स, गुआंतानामो बे का जेल है ना, थोड़ा उसकी इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में हम लोग जान लेते हैं कि भाई वहाँ है क्या क्या। गुआंतानामो बे का jail, prison in Guantanamo Bay. अमेरिकी फौज ने दुनिया भर के विभिन्न स्थानों से 600 लोगों को चुपचाप पकड़ लिया। चुपचाप पकड़ लिया मतलब कि सेक्रेटली पिकअप कर लिया, है ना। इन लोगों को गुआंतानामो बे स्थित एक जेल, जिसको डिटेंशन कैंप भी हम कह सकते हैं, वहाँ लाकर डाल दिया गया।
क्यूबा के निकट स्थित इस टापू पर अमेरिकी नौसेना का कब्जा है। स्टूडेंट्स, पिछले नक्शे में मैंने आप लोगों को एक मानचित्र के माध्यम से दिखाने का प्रयास किया था कि गुआंतानामो बे कहाँ पे स्थित है। तो वो क्यूबा के तट पर स्थित है और हालाँकि वो क्यूबा के तट पर स्थित है, लेकिन उस टापू पर, उस क्षेत्र पर अमेरिकी जो नौसेना है उसका कब्जा है। ठीक है, तो देखिए अंग्रेजी में लिखा हुआ है, an area near Cuba control by American navy. अमेरिकी सरकार कहती है कि ये लोग अमेरिका के दुश्मन हैं। कौन लोग अमेरिका के दुश्मन हैं? जो लोग दुनिया के विभिन्न देशों से पकड़कर लाए गए और गुआंतानामो में रखे गए, उनको अमेरिकी सरकार दुश्मन समझती है। क्यों दुश्मन समझती है? कि यह माना जाता है कि वे लोग जो हैं अमेरिका में जो आतंकवादी हमला हुआ, उस हमला के, उस हमले के ये लोग दोषी हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, चलिए अब आगे देखते हैं। गुआंतानामो जेल में बंद कैदियों को अमेरिकी सरकार अमेरिका के दुश्मन मानती है। ठीक है, अमेरिकी सरकार कहती है कि ये लोग न्यूयॉर्क में हुए 11 सितंबर 2001 के हमलों से संबंध रखते हैं। तो स्टूडेंट्स, जब आप इतिहास या नागरिक शास्त्र, सामाजिक विज्ञान के अंतर्गत पढ़ रहे होते हैं तो आपको कुछ बातें हमेशा याद रहनी चाहिए, खास करके ऐतिहासिक बातें। तो 11 सितंबर 2001 को अमेरिका पर आतंकवादी हमला हुआ था, इस चीज को आप लोगों को नोट डाउन कर लेना चाहिए। ठीक है, तो आगे अब देखिए, मैं जिस बच्चे की बात कर रहा था कि एक ऐसा बच्चा था जिसने कि अपने पिता की रिहाई के लिए इंग्लैंड के जो प्रधानमंत्री हैं, उस वक्त के जो प्रधानमंत्री थे, उनको एक पत्र लिखता है, है ना। और पत्र में वो अपनी दुर्दशा के बारे में बताता है कि पिता के गिरफ्तार होने के पश्चात उसकी क्या स्थिति है, है ना। तो उस बच्चे का नाम था अनस, है ना, अनस जमील अल बन्ना, है ना। तो चलिए, अनस के पिता जमील अल बन्ना उन 600 लोगों में से एक हैं जिन्हें केवल संदेह के आधार पर पकड़कर जेल में डाल दिया गया। अधिकांश मामलों में गिरफ्तार लोगों के देश की सरकार को उनकी गिरफ्तारी और जेल में डालने की सूचना भी नहीं दी गई। तो ये बातें आपको समझ में आ रही होगी स्टूडेंट्स कि जिन लोगों को पकड़ा गया, जिन लोगों को अपने अपने देश से पकड़कर गुआंतानामो जेल ले जाया गया, उनको संदेह के आधार पर पकड़ा गया। और अधिकांश मामलों में जिस देश से पकड़ा गया उस देश की जो सरकार है उसको भी उस कैदी के बारे में कोई विशेष जानकारी नहीं दी गई या तो जानकारी छुपाई गई। ठीक है स्टूडेंट्स, अब अगले स्लाइड में देखिए। जमील अल बन्ना, उस व्यक्ति का नाम है जिसकी रिहाई के लिए एक बच्चा जो है इंग्लैंड के प्रधानमंत्री को पत्र लिखता है है ना? तो जमील अल बन्ना अन्य कैदियों की तरह, अन्य कैदियों की तरह जमील के परिवार वालों को भी अखबारों के माध्यम से खबर मिली। मतलब कोई पुलिस के द्वारा कोई खबर नहीं दी गई, बल्कि अखबारों के माध्यम से पता चला कि जमील अल बन्ना को पकड़ लिया गया है और उसे भी जेल में रखा गया है। इन कैदियों के परिवार वालों, मीडिया के लोगों और यहाँ तक कि संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रतिनिधियों को भी उनसे मिलने की इजाज़त नहीं दी जाती। यानी कि गुआंतानामो बे में जिन लोगों को रखा जाता है, उन लोगों को किसी से मिलने नहीं दिया जाता है। अमेरिकी सेना ने उन्हें गिरफ़्तार किया, उनसे पूछताछ की और उसी ने फैसला किया कि किसे जेल में डालना है और किसे नहीं। ठीक है? स्टूडेंट्स, मैं एक बात बता दूँ आप लोगों को कि एक प्राकृतिक न्याय का जो नियम कहता है कि हर आदमी को अपने बचाव के लिए अपना पक्ष रखने का की छूट मिलनी चाहिए। मतलब कि यदि किसी के ऊपर कोई आरोप लगा दिया जाए तो उस आरोप को सिद्ध करने के लिए मतलब उसको वो जो आरोपी व्यक्ति है जिस पर आरोप लगाया गया है, उसको भी अधिकार है कि अपने ऊपर जो लगाए गए जो आरोप हैं, उससे वो अपने आप को मुक्त करने का प्रयास करे, अपनी बात को कहीं रख सके, किसी न्यायालय में बात को रखे, कोई उसकी बात को सुने, है ना? तो यहाँ देखिए इस मामले में क्या हुआ। जमील अल बन्ना के मामले में ना तो किसी भी जज के पास कोई मुकदमा चला और ना ही ये कैदी अपने देश की अदालतों का दरवाज़ा खटखटा सके। बात समझ रहे हैं? बहुत गंभीर मामला है ये, है ना? तो एक अंतर्राष्ट्रीय संस्था है एमनेस्टी इंटरनेशनल, है ना? तो एमनेस्टी इंटरनेशनल ने इस पर थोड़ा संज्ञान लिया और अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार संगठन जो एमनेस्टी इंटरनेशनल है, वे लोग जो है गुआंतानामो बे के कैदियों की स्थिति के बारे में सूचना इकट्ठा करते हैं और ये भी पता लगाते हैं कि वहाँ पे जो है उन कैदियों के साथ ज्यादती हो रही है। ठीक है स्टूडेंट्स? स्टूडेंट्स, जब एमनेस्टी इंटरनेशनल की बात हो रही है तो थोड़ा इसके बारे में हम चर्चा कर ही लेते हैं। स्टूडेंट्स, क्लास नाइन के स्टूडेंट्स को इन बातों का ज्ञान होना ही चाहिए।
देखिए, एमनेस्टी इंटरनेशनल एक गैर सरकारी संस्था है जिसके सदस्यों की संख्या विश्व में 30 लाख के आसपास है और इस संस्था को 1977 में नोबेल पुरस्कार प्राप्त हो चुका है। एक बड़ी बात है कि इस संस्था को 1977 में नोबेल पुरस्कार प्राप्त हो चुका है। इसकी स्थापना सन 1961 में इंग्लैंड में एक एनजीओ के रूप में हुई थी, है ना, एक गैर सरकारी संस्था के रूप में हुई थी। यह मानवाधिकार यानी कि ह्यूमन राइट्स की वकालत करता है। कौन? एमनेस्टी इंटरनेशनल। तो गुआंतानामो बे वाला जो केस है उसमें भी एमनेस्टी इंटरनेशनल जो है इंटरवेन करती है, है ना, हालाँकि उसको कोई विशेष सफलता नहीं मिलती है। ठीक है, तो आगे क्या होता है स्टूडेंट्स देखिए, गुआंतानामो बे में जो कैदी बंद थे उनके साथ अमेरिकी कानून के अनुसार भी व्यवहार नहीं किया जा रहा था और अनेक कैदी जो हैं भूख हड़ताल कर देते हैं, हंगर स्ट्राइक करते हैं, है ना। लेकिन उनकी जो आवाज़ है, उनके विरोध की जो आवाज़ है, खिलाफत की जो आवाज़ है, उसको ज़बरदस्ती दबा दिया जाता है। जब वो भूख हड़ताल करते हैं तो उनको किसी भी प्रकार से जोर जबरदस्ती करके पेट में खाना पहुंचाया जाता है, है ना। तो जिन कैदियों को आधिकारिक रूप से निर्दोष करार दिया गया था उनको भी नहीं छोड़ा गया था। वहां देखिए, ये थोड़ी ज्यादती है। तो संयुक्त राष्ट्र द्वारा कराई गई एक स्वतंत्र जांच से भी इन बातों की पुष्टि हुई है। तो बहुत इंपॉर्टेंट बात है और एक तरह से मानवाधिकारों का ये हनन है, है ना, क्योंकि निर्दोष लोगों को सजा मिले तो ये ये गलत बात है। दोषी यदि सजा से मुक्त हो जाए वो अलग चीज है, लेकिन कोई निर्दोष को सजा मिल जाए ये तो उससे भी बड़ा गलत चीज है, है ना। स्टूडेंट्स आगे देखिए, संयुक्त राष्ट्र के महासचिव यानी कि यूएन जनरल सेक्रेटरी जो हैं, तो उनका कहना था कि गुआंतानामो बे जेल को बंद कर देना चाहिए, है ना। यूएन सेक्रेटरी जो है, जनरल सेक्रेटरी, उनका कहना है कि गुआंतानामो बे जेल को बंद कर देना चाहिए, लेकिन अमेरिकी सरकार ने इन अपीलों को मानने से इनकार कर दिया। अमेरिकी सरकार मतलब यूएन सेक्रेटरी जनरल की बात को भी नहीं माने, है ना। गुआंतानामो बे के मामले में शिकार लोगों को, माने यानी कि जो विक्टिम्स है, सभी तरह की स्वतंत्रता से, जिस जो कि बुनियादी स्वतंत्रता होती है, है ना, उससे मुक्त रखा गया। जैसे कि जीवन रक्षा के लिए वो लोग कुछ नहीं कर सकते थे, और सबसे बड़ी चीज़ होती है स्टूडेंट्स कि निजी स्वतंत्रता, जो पर्सनल लिबर्टी जो होता है, उससे इन लोगों को वंचित करके रखा गया था। तो वास्तव में स्टूडेंट्स हम लोग अधिकारों की बात कर रहे हैं, है ना? और अधिकारों के बिना जो जीवन होता है, उस जीवन का कोई अर्थ नहीं है, यही हम बताने का आपको प्रयास कर रहे हैं। ठीक है? एक बात स्टूडेंट्स हमेशा याद रखिएगा कि लोकतंत्र में अधिकार महत्वपूर्ण है। लोकतंत्र में जहाँ कहीं भी डेमोक्रेसी है, वहाँ अधिकार महत्वपूर्ण है। गुआंतानामो बे के मामले में जिन्हें कष्ट हुआ, उसके बारे में सोचिए। जिन लोगों को कष्ट हुआ, जो 700 लोग जो वहाँ पे बंदी बनाए गए थे, सबके सब दोषी नहीं रहे होंगे, क्योंकि शक और शंका के आधार पर जिन लोगों को पकड़ा गया था तो उसमें से बहुत सारे निर्दोष भी रहे होंगे। तो मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ कि कोई दोषी छूट जाए वो हो सकता है, लेकिन कोई निर्दोष व्यक्ति को सजा मिल जाए ये महान गलती है, ऐसा नहीं होना चाहिए, है ना? तो उसी प्रकार से स्टूडेंट्स हमारे देश में भी बहुत सारी ऐसी घटनाएँ हुई है, जैसे उन्नीस सौ चौरासी में हमारे देश में दंगे हो गए थे सिखों के साथ, जब उस समय की प्रधानमंत्री, हमारे देश की प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी की हत्या हो गई थी, तो उन्नीस सौ चौरासी में सिखों के विरुद्ध जो है दंगा हो गया था। उसी तरह से सन 2002 में गुजरात में दंगा हुआ था, तो इसमें बहुत सारे लोग जो है निर्दोष लोग मार दिए गए होंगे। तो यही सोचना है हम लोगों को कि जो निर्दोष लोग मार दिए जाते हैं या किसी भी प्रकार से निर्दोष लोगों को जो क्षति होती है वो नहीं होना चाहिए। तो एक प्रजातांत्रिक देश में, कोई भी देश जहाँ प्रजातंत्र है वहाँ पे जो है अधिकार महत्वपूर्ण होता है और किसी भी व्यक्ति को पीड़ित नहीं होना चाहिए। ठीक है? अगर आप खुद पीड़ित होते हैं तो आपके मन में क्या विचार आते हैं? जैसे मान लीजिए गुआंतानामो बे में यदि आप ही लोगों को, यदि आप में से किसी को, हमको, किसी को भी यदि गुआंतानामो बे एक निर्दोष व्यक्ति के रूप में वहाँ भेज दिया जाता तो हमारे मन में कैसे विचार आते? तो इसको हमें सोचना होगा, है ना? और ये भी सोचना होगा कि अगर आपके हाथ में महत्वपूर्ण फैसले करने का अधिकार होता तो आप इन्हें ना होने देने के लिए क्या करते? मान लीजिए आप अमेरिका के राष्ट्रपति होते तो आप क्या करते? क्या ग्वांतानामो बे को बंद करते कि ग्वांतानामो बे को चालू रखते, कि 700 कैदियों के स्थान पे और 700 कैदी लाते, 1400 कैदी कर देते? क्योंकि आपके देश पर आतंकवादी हमला हुआ है, आतंकवादी हमला जो है उसमें जो दोषी है उनको सजा मिलनी चाहिए। तो आपके मन में क्या है? यदि आपके हाथ में फैसले का अधिकार है, फैसला लेने का जो अधिकार है, तो आप उस अधिकार को कैसे प्रयोग में लाते हैं? देखिए अंग्रेजी में लिखा हुआ है, if you could what would you do to ensure that such things do not happen to anyone. तो स्टूडेंट्स, कुल मिलाकर के हम लोग यही कहेंगे कि जिसके पास भी अधिकार है वो अधिकारों का दुरुपयोग ना करे, तभी प्रजातंत्र अच्छा से चल सकता है। ठीक है, और किसी भी निर्दोष को कोई सजा ना हो और किसी भी, कोई भी दोषी भी ना बचे, है ना। तो ये सब बातें प्रजातंत्र के लिए बहुत महत्वपूर्ण होती है। तो कुल मिलाकर मैं यह बताने का प्रयास कर रहा हूँ स्टूडेंट्स कि अधिकारों के बिना जीवन का कोई अर्थ नहीं होता। हम लोग जानवर नहीं हैं कि हम लोग को सिर्फ रोटी, कपड़ा और मकान ये तीन चीज चाहिए, है ना। रोटी, कपड़ा और मकान के अलावा हम लोगों को सम्मान भी चाहिए। रोटी, कपड़ा, मकान और साथ में सम्मान, है ना। एक सम्मानपूर्ण जीवन चाहिए हम लोगों को। हम लोग इंसान हैं, हम लोगों को सम्मानपूर्ण जीवन चाहिए। तो सम्मानपूर्ण जीवन कब मिलेगा? जब कानूनन हम लोगों को जो अधिकार मिले हुए हैं किसी भी देश में, मान लीजिए हमारे देश में जो संविधान सम्मत जो अधिकार है, तो वो अधिकार हमारा सुरक्षित रहना चाहिए। ठीक है स्टूडेंट्स, तो इन दो वीडियो के माध्यम से मैंने आप लोगों को ग्वांतानामो बे के केस को जोड़ते हुए बहुत कुछ समझाने का प्रयास किया। आप लोग टेक्स्ट बुक को जरूर पढ़िए, एकदम लाइन बाय लाइन पढ़िए, और निश्चय ही लाइन बाय लाइन जब आप लोग पढ़िएगा तो आपका जो ज्ञान है उसमें और भी उत्तरोत्तर जो है वृद्धि होगी और आपकी समझ जो है अधिक से अधिक विकसित होगी। तो ठीक है स्टूडेंट्स, CIVICS क्लास 9 के इस दूसरे वीडियो को मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ।